नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Gk Jeet Sir के अंदर। तो आज हम एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो है राजस्थान का अपवाह तंत्र, नदियां और जिले, जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रत्येक एग्जाम में एक दो क्वेश्चन है वो इसके अंदर से आते हैं। तो आज हम कौन-कौन सी नदियां हैं उनको मैं आपको ट्रिक के माध्यम से सभी नदियों को याद करवा दूंगा। तो आज हम पढ़ेंगे नदियों के बारे में। देखो, पढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि प्रत्येक आपको टॉपिक का वो देखने को मेरे चैनल के ऊपर मिलेंगे। और लाइक कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करो। तो अपन पढ़ते हैं देखो नदियों के बारे में। तो देखो राजस्थान का अपवाह तंत्र, अपवाह का मतलब होता है, अप का मतलब होता है दूर और वाह का मतलब ले जाना। कि नदियां क्या करती हैं, जल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाती है बहा करके, उसे हम क्या कहते हैं, अपवाह कहते हैं। और तंत्र किसको कहते हैं, जो उनका जाल होता है उनको क्या कहते हैं, तंत्र। तो राजस्थान की नदियां क्या बनाती है, एक तंत्र का निर्माण करती हैं, जाल का निर्माण करती हैं। तो अपन हम पढ़ेंगे कि अगर हम जल विसर्जन के आधार पर अगर हम देखें तो राजस्थान की नदियों को तीन भागों में बांटा गया है। जल विसर्जन के आधार पर, जल विसर्जन विसर्जन के आधार पर राजस्थान की नदियों को तीन भागों में बांटा गया है। देखो कितने भागों में बांटा गया है, राजस्थान की नदियों को तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहला है आंतरिक, आंतरिक अपवाह तंत्र, आंतरिक अपवाह तंत्र। दूसरा है अरब सागर, अरब सागर का अपवाह तंत्र। और तीसरा है बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। तो तीन भागों में बांटा गया है। एक तो आंतरिक अपवाह तंत्र, राजस्थान की जो ऐसी नदियां हैं जो क्या करती हैं, थोड़ी दूर चल करके और वहीं पे विलुप्त हो जाती हैं, या कोई झीलों के अंदर वो अपना जल है वो डाल देती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, आंतरिक अपवाह तंत्र कहते हैं। अरब सागर की जो नदियां अपना जल कहाँ ले जाती है, अरब सागर की तरफ ले जाती है, तो उसे अरब सागर में ले जाकर के अपना जल डालती है, तो उसे क्या कहते हैं, अरब सागर का अपवाह तंत्र। एक है बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, कि ऐसी नदियां जो क्या करती है, बंगाल की खाड़ी की तरफ अपना जल बहा करके ले जाती है और उसके अंदर विसर्जित कर देती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र कहते हैं। तो अब अपन देखेंगे, देखो तीन अपवाह तंत्र है। देखो ये हमारी जो एक निकलती है अरावली पर्वत श्रृंखला, यहाँ राजस्थान को दो भागों में बांटती है, बीचों बीच ये श्रृंखला निकलती है। इधर वाली नदियां वो तो क्या करती है अरब सागर में इधर अपना जल विसर्जित कर देती हैं, कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी से वहां अरब सागर के अंदर। इधर वाली जो नदियां हैं वो कहाँ करती है, बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित कर देती हैं। तो अब हम देखेंगे आंतरिक अपवाह तंत्र की कौन कौन सी नदियां हैं जो थोड़ी दूर चल करके क्या कर देती है, अपने जल का विसर्जन कर देती है, मतलब वो लुप्त हो जाती है, नदियां समाप्त हो जाती हैं। तो आंतरिक में देखो कौन कौन सी नदियां मैं आपको बता देता हूं। तो एक छोटा सा ट्रिक है, देखो काका सा, काका सामी, काका सामी, काका सामी, ठीक है, घर में, घर में, घर में, घर के दो रूप, सॉरी घर के दो रूप, दो रूप। ये देखो इसका छोटा सा ट्रिक है, आपको याद रह जाए। काका सामने घर के क्या है, दो रूप है। काका सामने घर के क्या है, दो रूप है। तो याद रह जाएंगे। देखो शॉर्ट सा ट्रिक है, काका सामने या सामने याद रखो, घर के क्या है, दो रूप हैं। तो इससे आप ध्यान रखो। देखो का से एक तो हो गया कांकनी या कांकनी, कांकनी, ठीक है, का से कांकनी, फिर का से कांतली, का से कांतली, कांतली, फिर है सा से साबी, सा से साबी, ठीक है। उसके बाद में मे से मेंथा, मे से मेंथा, मे से मेंथा, घर से घग्गर नदी, घग्गर। उसके बाद में है दो रूप, दो रूप है, मतलब एक तो है रूपनगढ़, एक तो है रूपनगढ़, एक है रूपारेल, रूपारेल। तो ये नदियां हैं जो क्या है आंतरिक प्रवाह की नदियां। देखो आपको ध्यान रह जाएगा, काका सामने घर के क्या है, दो रूप हैं, ये साइलेंट है, दो रूप मतलब एक रूपारेल और एक क्या है रूपनगढ़ है। तो ध्यान रखना, काकनी, कांतली, साबी, मेंथा, घग्गर, रूपनगढ़, रूपारेल। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी है वो आंतरिक प्रवाह की है, या इसमें से कौन सी नदियां, चार के नाम दे देते हैं, कौन सी नदियां आंतरिक प्रवाह की नहीं है। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप कर सकते हैं, काका सामने घर के दो रूप। तो अब अरब सागर में, अरब सागर के अपवाह तंत्र को दो भागों में बांटा गया है। देखो एक कच्छ की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी में और एक खंबात की खाड़ी में, खंबात की खाड़ी में जल विसर्जन करने वाली, एक कच्छ की खाड़ी में और एक खंबात की खाड़ी में। उसी प्रकार बंगाल की है, तो इसके अंदर जो अरब सागर की नदियां हैं कौन कौन सी हैं, देखो माई है, ठीक है, साबरमती है, उसके बाद में लूनी नदी है। तो ये क्या करती है, जो बड़ी नदियां, बड़ी नदियों में हम देखें तो लूनी नदी है, ठीक है, उसके बाद में साबरमती जो नदी है और एक माही नदी है, ये बड़ी नदियां और इनकी सहायक नदियां हैं, वो सारी क्या करती है, अरब सागर में अपना जल क्या कर देती है, विसर्जित करती हैं। बंगाली खाड़ी की तरफ सबसे बड़ी नदी चंबल है, फिर उसकी सहायक नदी बनास है और बाकी जो बाणगंगा है, तो इन सभी की जो सहायक नदियां हैं वो कहाँ करती हैं, बंगाली खाड़ी के अंदर अपना जल विसर्जित करती है। इनका ट्रिक मैं आगे बता दूंगा। आज पहले अपन इनका पढ़ेंगे आंतरिक नदियों के बारे में, इनके ट्रिक अपन आगे बताते रहेंगे। तो सबसे पहले हम आंतरिक नदियों के बारे में पढ़ते हैं। तो आंतरिक नदियों का आपके सामने ट्रिक मैंने लिख दिया, काका साम्य घर के दो रूप, काका साम्य घर के दो रूप है। तो अब देखो कौन कौन सी नदियां हम एक एक नदियों के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले अपन चलते हैं, देखो कांकनई नदी के बारे में चलते हैं। कांकनई नदी देखो कहाँ की है, जैसलमेर की। ये जैसलमेर है, ठीक है, ये जैसलमेर है। तो यहां से ये निकलती हैं, देखो ये कांकनई निकलती हैं कोठारी गांव से, कोठारी गांव से निकलती हैं। कहां से निकलती है, कोठारी गांव से निकलती हैं। यहां से चलेगी ये, यहाँ यहाँ पर एक झील का निर्माण करती है, यहाँ पर एक झील का निर्माण करती है। कौन सी झील है, बुज झील। कौन सी झील का निर्माण करेगी, बुज झील का निर्माण करेगी। ये कौन सी झील है, बुज झील। कौन सी झील हो गई, बुज झील का ये निर्माण करती हैं। यहाँ पर बुज झील का निर्माण। फिर यहाँ पर रूपसी गांव है, रूपसी गांव में, कौन से गांव में, रूपसी गांव में। कौन से गांव में करती हैं, रूपसी गांव में एक भुज झील का निर्माण करती है, ये चलती है। फिर आगे यहाँ मीठा खाड़ी के अंदर ये अपना झील जल वो विसर्जित कर देती हैं। मीठा खाड़ी में अपना जल क्या कर देती हैं, विसर्जित कर देती हैं। तो ये जैसलमेर की नदी है। कौन सी नदी हो गई, कांकनई। कौन सी हो गई, कांकनई। कौन सी नदी हो गई, कांकनई नदी हो गई। तो आप ध्यान रखेंगे कांकनई नदी, इसको क्या कहते हैं, कांकणी नदी भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कांकणी नदी भी कहते हैं। इसको मसूरदी भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मसूरदी।
मसूरदी नदी भी कहते हैं। दो नाम है इसके, उपनाम है कांक, क्या कहते हैं, कांकनी और मसूरदी नदी भी इसको कहते हैं। तो देखो यहाँ से कोठारी गांव, जैसलमेर के अंदर कोठारी गांव है, यहाँ से निकलती है, ठीक है। उसके बाद में ये आगे बढ़ती है, यहाँ पर एक भुज झील का ये निर्माण करती है और उसके बाद में ये क्या करती है, मीठा जो खाड़ी गांव है उसके अंदर ये अपना जल क्या कर देती है, विसर्जित कर देती हैं। तो इसकी लंबाई है सत्रह किलोमीटर। कितनी लंबाई है? सत्रह किलोमीटर है। कितनी लंबाई हो गई? सत्रह किलोमीटर, ठीक है। छोटा सा ट्रिक से भी याद रख सकते हैं कि जैसलमेर को काको रूपसी गांव ने बुझे, कि जैसलमेर को काको किसने पूछे, रूपसी गांव ने पूछे, बुझे मतलब बुझे, बूझता फिरे। कि जैसलमेर में है, काको का मतलब कांकनी नदी है, काको कोठारी नदी के अंदर, और बुझ है कि बूझता फिरे, तो ये भुज झील का निर्माण करती है। और फिर आगे ध्यान रखना मीठा खाड़ी के अंदर ये अपना जल विसर्जित कर देती हैं। तो ये राजस्थान की सबसे छोटी नदी, राजस्थान की क्या है, अपवाह आंतरिक जल प्रवाह की दृष्टि से अगर देखें तो राजस्थान की सबसे छोटी नदी है। ये क्या है, सबसे छोटी नदी, ध्यान रखना, कैसी है, छोटी नदी है, ये छोटी नदी है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये कौन सी नदी हो गई, कांकनी। अब अपन पढ़ते हैं देखो कांतली नदी। कांतली नदी कहाँ की है, देखो ये यहां से निकलती है सीकर, सीकर से निकलती हैं और ये देखो इधर जाती हैं झुंझुनू की तरफ, और झुंझुनू और इसकी ये सीमा भी बनाती हैं, झुंझुनू और सीकर की ये सीमा भी बनाती हैं, और ये चूरू के पास जाकर के क्या हो जाती है, विलुप्त हो जाती है। ये नदी कौन सी हो गई, कांतली नदी। कौन सी हो गई, कांतली नदी। कौन सी हो गई, कांतली नदी। यहां से निकलती है, कहां से, खंडेला की पहाड़ियों से, खंडेला की पहाड़ियों से, की पहाड़ियों से निकलती है, खंडेला की पहाड़ियों से। कौन सी पहाड़ी से निकल रही है, खंडेला की पहाड़ियों से। देखो आप याद रख लो कि कतली, कतली अगर हम क्या करते हैं, तोड़ते हैं, टुकड़े करते हैं, तो मतलब क्या हो जाते हैं, खंड कर देते हैं, उसके टुकड़े कर देते हैं। तो ये खंडेला की पहाड़ी से निकलती है, कहां से, सीकर से। कि कतली होती है, खाने वाली जो कतली होती है उसके क्या कर देते हैं, टुकड़े कर देते हैं, ठीक है ना। तो खंड करना, खंडेला की पहाड़ियों से ये निकलती है सीकर से। फिर ये सीकर से चलती हुई झुंझुनू और सीकर की सीमा बनाती है और चूरू के समीप जाकर के ये क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती हैं। तो यहां तक ये बहती है चूरू की सीमा तक। तो ये सीकर और चूरू याद रखना, कहाँ कहाँ, सीकर, सॉरी सीकर और झुंझुनू, दो जिलों में बहती हैं ये, ठीक है, सीकर और झुंझुनू। इसके ऊपर एक सभ्यता, सभ्यता का विकास हुआ, आप सभी जानते हैं, ताम्र सभ्यता है, गणेश्वर सभ्यता। कौन सभ्यता है? गणेश्वर, गणेश्वर सभ्यता, ठीक है। कौन सभ्यता का विकास हुआ इसके ऊपर? गणेश्वर सभ्यता का विकास हुआ है। अब अपन देखेंगे, देखो ये जो नदी है राजस्थान में पूर्णतः बहाव की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है ये, पूर्णतः बहाव की दृष्टि से। वैसे तो घग्गर नदी है, लेकिन पूर्णतः बहाव की दृष्टि से देखें तो ये सबसे लंबी है। लंबाई है लगभग 100 किलोमीटर। कितनी किलोमीटर लंबाई है? 100 किलोमीटर इसकी लंबाई है। कितनी लंबाई हो गई? 100 किलोमीटर इस नदी की, ये नदी हो गई देखो। तो ये खंडेला की पहाड़ियों से निकलती हैं, ठीक है, फिर झुंझुनू और सीकर की सीमा बनाती हैं और चूरू के पास जाकर के ये क्या हो जाती हैं, समाप्त हो जाती हैं। आ गई होगी आपके बात समझ में। तो यहाँ तक अपना ये जल ले जाती हैं और इस पर एक सभ्यता का विकास हुआ जिसका नाम है गणेश्वर सभ्यता, ठीक है। और लंबाई इसकी लगभग क्या है, 100 किलोमीटर है। इसकी लंबाई कितनी हो गई, 17। सबसे छोटी नदी आंतरिक अपवाह में देखें और सबसे लंबी पूर्णतः बहाव की दृष्टि से, पूर्णतः बहाव की दृष्टि से ये सबसे लंबी है। कौन सी हो गई? कांतली नदी। तो ये सीकर और झुंझुनू के अंदर चूरू और बीकानेर ऐसे जिले हैं जहां पर कोई नदी नहीं है। आप ध्यान रखना, एकमात्र चूरू और जो बीकानेर हैं ऐसे जिले हैं जहां पर कोई नदी नहीं है। अब अपन चलते हैं देखो साबी, तीसरी के बारे में चलते हैं, साबी नदी, ठीक है। साबी देखो ये जयपुर से निकलती है, ठीक है। यहां पर देखो जयपुर है, ये जयपुर है, ये यहां पर जयपुर है, तो यहां से निकलती है देखो, ठीक है। यहां पर है सेवर की पहाड़ियां। कौन सी पहाड़ियां हैं? सेवर की पहाड़ियां। कौन सी पहाड़ी हो गई? सेवर की पहाड़ियां। जयपुर के अंदर है ये, ये जयपुर है, ठीक है, जयपुर। सेवर की पहाड़ियों से निकलती हैं। इधर अलवर, इधर अलवर की तरफ जाती हैं ये, ये देखो अलवर की तरफ जाती हैं और इधर हरियाणा की तरफ चली जाती हैं ये जयपुर, और उसके बाद में अलवर, और अलवर में हरियाणा रेवाड़ी, रेवाड़ी यहाँ पाटोदी गांव है हरियाणा के अंदर, पाटोदी, पाटोदा गांव है, पाटोदा गांव है हरियाणा में रेवाड़ी के अंदर। यहाँ पर ये क्या हो जाती हैं, विलुप्त हो जाती हैं, हरियाणा के अंदर है। देखो ये नदी हो गई सेवर की पहाड़ियों से, ठीक है, देखो जयपुर में सेवर की पहाड़ियां हैं, आप याद रखना। देखो साबी, ये साबी नदी हो गई, कौन सी हो गई? साबी, ठीक है ना, साबी नदी हो गई। सह से याद रख लेंगे अपन सेवर की पहाड़ियां, सह से याद रखेंगे सेवर की पहाड़ियों से निकलती हैं, ठीक है। और ये इधर ऊपर की तरफ जाती है अलवर, अलवर के बाद में ये कहाँ चली जाती है? हरियाणा। हरियाणा में पाटोदा, पाटोदा जो गांव है रेवाड़ी के अंदर, तो वहां पर ये क्या हो जाती हैं? समाप्त हो जाती हैं। तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो अब आपको देखो इसका ट्रिक भी याद रख सकते हैं कि जयपुर से सेव लाओ, जयपुर से क्या लाओ कि साब, हे साब, साब का मतलब साबी नदी, हे साब जयपुर से सेव लाओ, और, और से अलवर याद रखो, और रेवाड़ी, हरियाणा से रेवड़ी लाओ। तो रेवाड़ी के अंदर पाटोदी है, तो हरियाणा, वहां पर ये नदी क्या हो जाती है? समाप्त हो जाती हैं, विलुप्त हो जाती हैं। तो ये अपनी साबी नदी है। देखो सह से याद रख सकते हैं सेवर की पहाड़ियां, या जयपुर से क्या लाओ कि साहब जयपुर से सेव लाओ, तो सेवर की पहाड़ियों से निकलती हैं। और कहाँ ले जाओ? पाटोदा ले जाओ, हरियाणा की तरफ ले जाओ, रेवाड़ी इधर। तो ये साबी नदी है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब अपन चलते हैं देखो अगली नदी में। अगली नदी अपनी है मेंथा। ये मेंथा देखो कहाँ से निकलती है? ये भी जयपुर से निकलती है। कहाँ से निकलती है? जयपुर से निकलती है। अब देखो मैं बता देता हूँ, ये भी जयपुर से ही निकलती है मेंथा, और अपना जल कहाँ विसर्जित कर देती है? यहाँ जो ये यहाँ पर देखो सांबर नदी है, ये सांबर झील, सॉरी सांबर झील है, ये यहाँ पर सांबर झील है। ये इधर जयपुर से निकलती है, ये मैं इधर मिटा देता हूँ, यहाँ से निकलती है देखो जयपुर से, ये यहाँ आती है ऐसे, ये आ गई ऐसे, ये हो गई मेंथा। कौन सी हो गई? मेंथा। इधर जयपुर से निकलती है, जयपुर का मनोहरपुरा, मनोहरपुरा, मनोहरपुर गांव की पहाड़ियों से, गांव की पहाड़ियों से, गांव की पहाड़ियों से निकलती है ये। देखो आपको याद रह जाएगा, जयपुर है यहाँ, ठीक है, जयपुर के अंदर है मनोहरपुरा गांव, वहां की जो पहाड़ियां हैं वहां से निकलती हैं। फिर ये आती है नागौर, नागौर में थोड़ा सा टच करती हैं और उसके बाद में यहाँ सांबर झील में आकर के गिर जाती हैं। ये झील कौन सी हो गई? सांबर झील। तो सांबर झील में आकर के गिरती हैं, तो याद रह जाएगी। देखो मेन था, मैं से याद रखो, मनोहरपुरा गांव की पहाड़ियों से ही निकलती है, मनोहरपुरा गांव की पहाड़ियों से निकलती हैं। और फिर ये यहाँ नागौर, और नागौर के बाद में ये कहाँ चली जाती है? सांबर झील में। देखो इस प्रकार से याद रख सकते हैं, मनोहरपुरा, मनोहरपुरा, मनोहरपुरा कहाँ है? जयपुर में है, पहाड़ियों से निकलती है जयपुर। और फिर ये आगे कहाँ जाती है? नागौर। और फिर नागौर के बाद में कहाँ चली जाती हैं? सांभर, सांभर झील के अंदर गिर जाती हैं। तो आपको ध्यान रखना है, सांभर झील में गिर जाती हैं ये, ठीक है। जो राजस्थान की नहीं भारत की क्या है, सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है, जिसमें 8.7% नमक का उत्पादित किया जाता है। तो सांभर राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है जिसके अंदर ये गिरती हैं, ठीक है। अब चलते हैं, देखो पहले अपन ये पढ़ लेते हैं छोटी नदियां हैं रूपनगढ़ और रूपारेल। सबसे पहले रूपनगढ़ पढ़ते हैं। देखो ये यहाँ से रूपनगढ़, यहाँ से अजमेर से निकलती हैं, ये यहाँ पे सांभर झील में गिर जाती हैं। ये है रूपनगढ़, यहाँ है देखो, यहाँ से निकलती हैं अजमेर की किशनगढ़ की पहाड़ियों से, किशनगढ़, अजमेर के किशनगढ़ से निकलती हैं और ये कहाँ चली जाती हैं? सांभर झील में। सांभर झील जो नागौर और जयपुर के यहाँ कोने के ऊपर है, वैसे प्रशासनिक दृष्टि से इस झील को कहाँ माना गया है? जयपुर के अंदर माना गया है यहाँ के ऊपर, लेकिन ये नागौर और यहाँ भी शामिल है। तो ये अजमेर किशनगढ़ से निकलती हैं और कहाँ आ जाती हैं? सांभर झील के अंदर। तो ये नदी कौन सी हो गई? रूपनगढ़। कौन सी हो गई? रूपनगढ़, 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 रूपनगढ़ हो गई। अब देखेंगे, देखो ये रूपनगढ़ हो गई। अब उसके बाद में है रूपारेल नदी। ये देखो कहाँ से निकलती हैं, ये देखो यहाँ से निकलती हैं अलवर से, ये यहाँ से निकलती हैं अलवर से, और यहाँ अलवर से ये भरतपुर, ये देखो अलवर है, ये भरतपुर है, ये अलवर हो गया उदयनाथ की पहाड़ियों से, उदयनाथ, उदयनाथ की पहाड़ियों से, उदयनाथ की पहाड़ियों से कहाँ से निकलती हैं? उदयनाथ की पहाड़ियों से। कौन सी हो गई? रूपारेल। ये हो गई रूपारेल। कौन सी हो गई? रूपारेल। तो ध्यान रखना है कहाँ से निकलती हैं, देखो अलवर से निकलती हैं, ठीक है, अलवर से ये कहाँ जाती हैं? भरतपुर, ठीक है, अलवर से भरतपुर, उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती हैं, अलवर से, अलवर की उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती हैं, ठीक है, यहाँ से उदय होती हैं देखो, और कहाँ चली जाती हैं? भरतपुर, ठीक है ना, कहाँ चली जाती हैं? भरतपुर के अंदर चली जाती हैं। तो ये आप ध्यान रखेंगे।
अब देखो यहाँ इसके ऊपर एक बांध बना गया है, सीकरी बांध। यहाँ पर एक बांध है सीकरी, कौन सा बांध है? सीकरी बांध, भरतपुर में सीकरी बांध। कौन सा बांध है? सीकरी बांध बनाया गया है। कहां पर बनाया गया है? भरतपुर में। कहां पर बनाया गया है? भरतपुर के अंदर इसमें एक सीकरी बांध बनाया गया है। अब देखो ये अपना जल विसर्जित कहां करती है? कुशलपुर में, कुशलपुर में, कुशलपुर में, ठीक है। अब इस नदी के देखो दो नाम है, एक तो इसको लसावरी नदी भी कहते हैं, इसके दो नाम है, एक तो इसको क्या कहते हैं? लसावरी, लसावरी, लसावारी नदी भी बोलते हैं इसको, ठीक है। एक इसको वराह नदी भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? वराह नदी भी कहते हैं इसको, वराह नदी भी कहते हैं। देखो याद रखने के लिए आप कैसे कर सकते हैं, रे, ठीक है, रू, उ, उ का मतलब उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती हैं। कहां से निकलती हैं? रू, उ का मतलब उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती हैं। आगे आप इधर चलो, अलवर से कहाँ गए? भरतपुर। भरतपुर में इसके ऊपर एक बांध बनाया गया जिसका नाम क्या हो गया? सीकरी बांध। क्या हो गया? सीकरी बांध हो गया। और ये भरतपुर में कुशलपुर गांव है, वहां पे अपना जल क्या कर देती है? ये समाप्त हो जाती है, ठीक है। अब इसके दो नाम है, देखो एक लसावरी, क्या नाम है? लसावरी। देखो रूपा रे लय, लय से याद रखो लसावरी, लय से क्या हो गया? लसावरी। और देखो वार रे, वार से क्या हो गया? वरा। इसी के अंदर नाम पता चल जाएगा। देखो रूपारेल, रू उ, उ का मतलब उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती है, रे लय, लय का मतलब क्या हो गया? लसावरी, लसावरी से ही इसका दूसरा नाम है। एक व रे से याद रखो वराह इसका दूसरा नाम है। तो ये इसके दो नाम है, लसावरी और वराह नदी। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये हो गई रूपारेल नदी और ये हो गई रूपनगढ़ जो किशनगढ़ से निकलती है और सांभर में यहाँ पर आकर के गिरती हैं। अब आपको इसके बारे में भी एक पता होना चाहिए। यहाँ पर एक जो सलेमाबाद बना हुआ है, जो निम्बार्क संप्रदाय है उसकी प्रधान पीठ है यहाँ ऊपर सलेमाबाद, यहीं पे स्थित है, अजमेर के अंदर है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब अपनी ये एक नदी है घग्गर नदी, जो आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से देखें तो सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी। तो अब अपन इसके बारे में देखते हैं। देखो पहले मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं। अब अपन पढ़ते हैं घग्गर नदी के बारे में। कौन सी नदी हो गई? घग्गर नदी, घग्गर नदी, घग्गर नदी, ठीक है। इसके कई नाम है, घग्गर नदी के क्या है? कई नाम है। देखो बहुत सारे इसके नाम है। प्राचीन नाम इसके, प्राचीन नाम कौन कौन से हो गए? देखो इसको दृश्यवती या सरस्वती नदी भी कहा जाता था, दृश्यवती, ठीक है, या सरस्वती, सरस्वती, सरस्वती नदी भी कहते हैं इसको, ठीक है। इसको मृत नदी भी कहते हैं, मृत नदी भी इसको कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? मृत नदी भी इसको कहते हैं। इसको नट नदी भी कहते हैं, नट नदी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नट नदी भी कहते हैं। और एक आपको ध्यान रखना, इसको राजस्थान का क्या कहते हैं? शोक भी कहते हैं। राजस्थान का शोक, राजस्थान का शोक कौन सी नदी को कहा जाता है? घग्गर नदी को कहा जाता है। एक इसको लेटी हुई नदी भी कहते हैं, लेटी हुई नदी भी कहते हैं, लेटी हुई नदी भी कहते हैं, ठीक है। ये इनके नाम है। देखो प्राचीन नाम इसके दृश्यवती और सरस्वती नदी, इसको मृत नदी भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मृत नदी भी कहते हैं। उसके साथ साथ इसको नट नदी भी कहते हैं और इसको राजस्थान का शोक कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर बाढ़ आ जाती है, ठीक है। और बाढ़ आने के कारण इसको क्या कहते हैं? राजस्थान का शोक, ठीक है। और ये क्या है? लेटी हुई नदी कहते हैं। इसके ऊपर दो सभ्यताओं का भी विकास हुआ है, सभ्यताओं का विकास हुआ है, सभ्यताएं, दो सभ्यताओं का विकास हुआ है, ठीक है। कौन कौन सी? कालीबंगा, कालीबंगा और पीलीबंगा, पीलीबंगा, कालीबंगा और पीलीबंगा, दो सभ्यता। ऐसे इस कातली नदी पर कौन सभ्यता विकसित हुई है? गणेश्वर सभ्यता, ठीक है। और यहाँ पर कालीबंगा और पीलीबंगा, इस नदी के ऊपर दो सभ्यताओं का विकास हुआ है। अब अपन देखेंगे, देखो ये कहाँ से निकलती है, ये इधर से निकलती है, देखो ये यहाँ से निकलती है ऐसे, इधर ये पंजाब, हरियाणा और ये राजस्थान में इधर से ये प्रवेश करती हैं। ये यहाँ पर देखो इस प्रकार से प्रवेश करती हैं और ये आगे इधर ऐसे जाती हैं, यहाँ तक जाती हैं, आगे इधर जाती हैं। देखो ये कहाँ से निकलती हैं, यहाँ पर हैं शिवालिक पहाड़ियाँ, शिवालिक, शिवालिक पहाड़ियों से निकलती हैं, ठीक है। और यहाँ कालिका माता का मंदिर है, कालिका माता के मंदिर के पास से, मंदिर के पास से, कालिका माता मंदिर के पास है हिमाचल, ए, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में शिवालिक श्रेणियां हैं जो हिमालय पर्वत की जो नीचे वाली पर्वत श्रेणी है शिवालिक श्रेणी, ये यहाँ से निकलती है शिवालिक श्रेणी से, ठीक है। कालिका मंदिर के पास से निकलती हैं ये, फिर ये यहाँ से चलती हैं, देखो याद रह जाएंगे हिमाचल के अंदर मतलब जो बर्फीला क्षेत्र है वहां से निकलती हैं शिवालिक की पहाड़ियों से, शिवजी जो बैठे हैं शिवालिक पहाड़ियों से, यहाँ से फिर ये पंजाब, पंजाब, फिर ये हरियाणा, हरियाणा, पंजाब के बाद में हरियाणा, और उसके बाद में ये हनुमानगढ़, ये हनुमानगढ़ में प्रवेश करती हैं, हनुमानगढ़, मानगढ़ कौन से स्थान, टिब्बी, यहाँ पर टिब्बी नाम का स्थान है, टिब्बी, टिब्बी, हनुमानगढ़ के टिब्बी में, कहाँ, हनुमानगढ़ के टिब्बी में प्रवेश करती हैं। और यहाँ भटनेर के पास, ये यहाँ पर भटनेर है, भटनेर के पास ये क्या हो जाती है, विलुप्त हो जाती है। क्या हो जाती है, विलुप्त, यहाँ विलुप्त हो जाती है भटनेर के पास। तो आपको ध्यान रखना है कहाँ से चलती हैं, शिवालिक पर्वत श्रेणी से निकलती हैं, कालका माता मंदिर के पास है एचपी के अंदर, वहां से फिर पंजाब, हरियाणा और हरियाणा के बाद में ये राजस्थान में प्रवेश करती हैं, टिब्बी हनुमानगढ़ के अंदर ये प्रवेश करती हैं। और भटनेर जो है वहां पर ये क्या हो जाती हैं, विलुप्त। यहाँ पर भटनेर का किला भी है, लेकिन कई बार क्या हो जाती है, वर्षा जब अधिक हो जाती है तो ये यहाँ गंगानगर, यहाँ सूरतगढ़ और अनूपगढ़, यहाँ पर सूरतगढ़ और अनूपगढ़, कौन सा, सूरतगढ़, सूरतगढ़ और अनूपगढ़, क्या है, अनूपगढ़, अनूपगढ़ तक इसका जल चला जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि बहुत ज्यादा वर्षा हो जाती है, और जब बहुत ज्यादा वर्षा हो जाती है तो ये इधर पाकिस्तान, बहावलपुर, यहाँ बहावलपुर है, बहावलपुर, बहावलपुर, यहाँ होते हुए बहावलपुर से, और ये पोर्ट अब्बास, पोर्ट अब्बास, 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 पाकिस्तान तक ये अपना जल ले जाती हैं, पाकिस्तान तक ये अपना जल ले जाती हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि शिवालिक श्रेणी से निकलती हैं, पंजाब हरियाणा के बाद में टिब्बी हनुमानगढ़ में प्रवेश करती हैं, उसके बाद में भटनेर में वैसे विलुप्त हो जाती हैं, और सूरतगढ़ और हनुमानगढ़ तक भी ये गंगानगर में अपना जल ले जाती हैं। और अंतिम जो इसका स्थान है वो है पोर्ट अब्बास पाकिस्तान के अंदर। इसकी जो लंबाई है वो कितनी है, चार सौ पैंसठ किलोमीटर। लंबाई कितनी है, चार सौ पैंसठ किलोमीटर, चार सौ पैंसठ किलोमीटर। राजस्थान की सबसे लंबी आंतरिक प्रवाह की नदी है। और पूर्णतः बहाव की दृष्टि से देखें तो कौन सी हो गई? कांतली नदी। सबसे छोटी कौन सी हो गई? ये हो गई कांकनी, कांकनी नदी, ठीक है, जो रूपसी गांव, भुज और मीठा खाड़ी के अंदर ये गिरती हैं। तो ये अपनी आंतरिक प्रवाह की नदियां थी। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इसके प्राचीन नाम दरस्वती और सरस्वती, मर्त नदी भी इसको कहते हैं, नट नदी भी कहते हैं इसको, लेटी हुई नदी भी कहते हैं इसको, राजस्थान का शोक भी कहा जाता है। राजस्थान का क्या कहा जाता है? शोक कहा जाता है। इस नदी के ऊपर दो सभ्यताओं का विकास हुआ, कौन कौन सी? कालीबंगा और पीलीबंगा नाम की दो सभ्यताओं का इसके ऊपर विकास हुआ, ठीक है, ये ध्यान आपको रखेंगे। इसकी लंबाई कितनी है? चार सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी ये नदी है, जो राजस्थान की क्या है? सबसे लंबी आंतरिक प्रवाह की नदी है। पूर्णतः में देखें तो कौन सी हो जाएगी? कांतली, ठीक है। अब ये कहाँ टिब्बी कहाँ पर प्रवेश करती हैं? टिब्बी हनुमानगढ़ में ये प्रवेश करती हैं और भटनेर के पास अपना जल विलुप्त कर देती हैं। लेकिन कई बार ये आगे बढ़ती हैं तो गंगानगर में अनूपगढ़ और सूरतगढ़ तक अपना जल ले जाती हैं। लेकिन कई बार इसमें बहुत ज़्यादा वर्षा हो जाती है, बाढ़ें आ जाती हैं, तो इसका जल पाकिस्तान के पोर्ट अब्बास तक चला जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी कारण इसको क्या कहते हैं? राजस्थान का शोक कहते हैं, ठीक है। उत्तरी राजस्थान से प्रवेश करने वाली एकमात्र ये नदी है और ये अंतर्राष्ट्रीय नदी भी है, क्योंकि ये पाकिस्तान में जाती हैं, इसलिए क्या है, एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय नदी है ये। और राजस्थान में ये उत्तर की ओर से प्रवेश करने वाली एकमात्र नदी है, एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय नदी है और एकमात्र क्या है, उत्तर की ओर से प्रवेश करने वाली नदी है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये अपनी नदियां हो गई, देखो कौन कौन सी हो गई, कांकनी, एक कोठारी गांव से यहाँ से निकल करके मीठा खाड़ी तक जाती हैं, भुज झील का निर्माण करती हैं, सत्रह किलोमीटर लंबी सबसे छोटी हो गई। दूसरी अपनी कौन सी हो गई, देखो ये हो गई जो कहाँ खंडेला की पहाड़ियों से, जैसे याद रख सकते हैं कि कतली है उसको तोड़ने पर, खंड करने पर खंडेला की पहाड़ियों से, और ये चली जाती है कहाँ पर, चूरू के मतलब सीमा के पास जाकर के विलुप्त हो जाती हैं, सीकर और झुंझुनू की सीमा बनाती हैं। यहाँ पर गणेश्वर सभ्यता का विकास हुआ है, जो ताम्र युगीन सभ्यता है। फिर अपन देखेंगे, देखो ये साबी नदी जो सेवर की पहाड़ियों, सह से याद रख सकते हैं, सेवर की पहाड़ियाँ जयपुर के अंदर हैं, वहां से निकलती हैं, अलवर होते हुए ये हरियाणा की तरफ चली जाती हैं, ठीक है ना। रेवाड़ी, गुड़गांव या पाटोदा जो गांव है वहां पर ये क्या हो जाती हैं, विलुप्त हो जाती हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है साबी, ठीक है ना, कि साब जयपुर से सेव लाओ, ठीक है, और कहाँ ले जाओ, यहाँ पाटोदा हरियाणा की तरफ ले जाओ, ऐसे भी याद रख सकते हैं। फिर देखो ये आपको ध्यान रखना है मेंथा, मेंथा से मैं से मनोहरपुरा गांव की पहाड़ियों से निकलती हैं जयपुर से, और ये कहाँ जाती हैं, सांभर झील में। इधर देखो किशनगढ़ अजमेर, यहाँ रूपनगढ़ निकलती हैं और कहाँ आ जाती है, यहाँ ये सांभर झील के अंदर गिर जाती हैं। सांभर झील में चार नदियां गिरती हैं, दो तो ये हो गई देखो रूपनगढ़, मेंथा, और दो नदियां और है जिसके नाम है खारी और खंडेला। दो नदियां हैं खारी खंडेला। कई बार बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि खारी खंडेला या जो सांभर झील में कौन कौन सी नदियां गिरती हैं या कौन सी नहीं गिरती हैं। तो ये चार नदियां हैं देखो मुख्य रूप से रूपनगढ़, मेंता, खारी और खंडेला, ये नदियां भी गिरती हैं। उसके बाद में ये हैं इधर देखो अलवर के उदयनाथ की पहाड़ियों से रूपारे, रूप से ऊ से याद रखो, उदयनाथ की पहाड़ियों से निकलती हैं, उदयनाथ की पहाड़ियों से। इसके दो नाम है देखो, लय से लसावरी और वारी, वैसे वरा भी याद रख सकते हैं, ठीक है ना। और कुशलपुर, और यहाँ पर एक सीकरी बांध बना हुआ है भरतपुर के अंदर, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब ये हो ही गई, शिवालिक पहाड़ियों से निकलती हैं और अंतिम स्थान कहाँ है? पोर्ट अब्बास, सबसे लंबी नदी है राजस्थान की आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से। वैसे पूर्णतः ये हो गई, मैंने आपको दो तीन बार बता दिया। तो ये अपनी आंतरिक प्रवाह की नदियां थी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करके भी मुझे बताना, अगर आपके कोई दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है, तो वो भी मुझे बताना। और साथ साथ में वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। और पास में जो बेल आइकन का बटन है वो भी आप दबा दीजिए, ताकि आपके पास जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो जाए। मैं कोशिश करूंगा कि आपको और ही अच्छी तरीके से नदियां आगे से आगे वो बताता जाऊंगा ट्रिकों के माध्यम से। धन्यवाद।